नमस्कार दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी के लिए अगर हम कुछ उपाय करते हैं तो माँ लक्ष्मी हमसे बहुत ज़्यादा प्रसन्न होती हैं और वह हमें अपना आशीर्वाद प्राप्त करती हैं। ऐसे में अगर आप आर्थिक स्थिति से जूझ रहे हैं, आपका व्यापार अच्छे से नहीं चल रहा है, कोई आपने बिजनेस शुरू किया है वह ठीक से नहीं चल रहा है, नौकरी में भी कोई समस्या आ रही है, तो उसके लिए मैं आज आपके लिए एक छोटा सा उपाय लेकर आई हूँ। वह आपको शुक्रवार के दिन करना है और वह उपाय आपको कम से कम पाँच शुक्रवार तो करना ही है। वैसे तो आपको दो से तीन शुक्रवार में ही इसका असर दिखने लगेगा, मगर कम से कम आप पाँच शुक्रवार अवश्य करिएगा, इसके बीच में मत छोड़िएगा। आपको क्या करना है मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपको शुक्रवार के दिन स्नान आदि करके साफ कपड़े पहन लेने हैं और देवी माँ के आगे हाथ जोड़कर उन्हें प्रणाम करना है। फिर दाहिने हाथ में आपको एक लाल कलर का फूल लेना है, क्योंकि माँ लक्ष्मी को और देवी को लाल कलर का फूल बहुत ज़्यादा प्रसन्न होती हैं, उनसे वह ज़्यादा अति प्रिय है उन्हें। तो माँ के आगे उस फूल को आपको रखना है। उन्हीं फूलों के ऊपर एक मिट्टी का दीपक आपको घी डाला हुआ घी का दीपक आपको जलाना है, जिसमें गोल बाती रखिएगा आप। साथ ही में देवी माँ को एक लाल चुनरी आपको अवश्य चढ़ाना है। यह कार्य आप अपने ऑफिस में भी कर सकते हैं या फिर आप अपने घर पर भी कर सकते हैं। अगर आप नौकरी करते हैं तो आप अपने घर करिए, अगर आपका कोई बिजनेस है, कोई व्यापार है तो आप अपने व्यापार के स्थान पर भी यह उपाय कर सकते हैं। आपको माँ को लाल चुनरी चढ़ानी है। उसके बाद माँ के समक्ष आपको एक मंत्र पढ़ना है। मंत्र मैं आपको बताती हूँ, वह मंत्र आपको <clears throat> पढ़ना है। आपको आसन पर बैठ जाना है और फिर वह मंत्र पढ़ना है। आपको कहना है ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद श्री श्रीम महालक्ष्मी नमः। मैं एक बार और दोहराती हूँ आपके लिए, ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। आपको इस मंत्र का जाप कम से कम आप 11 बार कर सकते हैं। 11 बार करिए, 21 बार करिए या फिर 108 बार, आपकी स्वेच्छा के ऊपर है कि यह आप कितनी बार कर पाते हैं। कम से कम आप 11 बार तो अवश्य ही करिएगा। माँ लक्ष्मी के समक्ष ही बैठ जाइएगा, वहीं पर आपको यह मंत्र का जाप करना है और ये जो छोटे-छोटे कार्य बताए हैं माँ लक्ष्मी के आगे आपको वह सब करने हैं। और शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी आपकी मनोकामना ज़रूर पूर्ण करेगी, आपके व्यापार में वृद्धि करेगी और आपके घर में सुख शांति अवश्य ही आएगी। धन्यवाद दर्शकों, आपको मेरा यह उपाय कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा और इससे यदि आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने परिवार वालों के साथ और अपने दोस्तों के साथ यह वीडियो को अवश्य शेयर करें। धन्यवाद दर्शकों।